Hello everyone, welcome to NEET UG in 10 brought to you by Unacademy, जो कि इंडिया का लार्जेस्ट ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म है। यहाँ आपको मिलती हैं daily live classes, live test and quizzes, structured courses and unlimited access 24/7 हमारे जितने भी वीडियो लेक्चर्स हैं, जितने भी स्टडी मटेरियल्स हैं उनकी। आ, लेकिन उसके लिए आपको हमसे जुड़ना होगा। Unacademy Learning App download करें गूगल प्ले स्टोर पे जाके या iOS app store पे जाके, एंड then आपको लेना होगा हमारा NEET UG का पेड Subscription हमारे सारे फीचर्स अवेल करने के लिए। इसके लिए कई ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल हैं, 1, 3, 6, 12, 24। सिंस NEET UG का सिलेबस थोड़ा वास्ट है, थोड़ा टाइम टेकिंग होता है, इसलिए एक साल या दो साल का पैकेज सबसे ज़्यादा पॉपुलर है। एंड आप देखेंगे कि एक साल के पैकेज में आप सिर्फ 6000 ऐड करते हैं तो मिलता है दो साल का package. On top of that अगर आप मेरा रेफरल कोड LUV10 ये यूज़ करेंगे तो आपको मिलेगा एक्स्ट्रा 10% का ऑफ जो भी हमारी बेस प्राइसेस है। मेरा नाम Luv Kishore Srivastava है। मैकगिल यूनिवर्सिटी कनाडा में एज अ रिसर्चर मैं काम कर रहा हूँ इस समय, और आप पर्सनली मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो मैंने अपना टेलीग्राम लिंक नीचे ऐड कर दिया है। तो अब तक हमने देखा था डिफरेंट कैटेगरीज या डिफरेंट फैक्टर्स जिसके बेसिस पे एनिमल्स को क्लासिफाई किया जाता है, ठीक है। तो आज एक छोटा सा वीडियो है ये जिसमें हम सिर्फ देखेंगे कि उन बेसिस पे, उन फैक्टर्स को कंसिडर करते हुए एनिमल्स को किस तरीके से क्लासिफाई किया जा सकता है, ठीक है। तो आप देखोगे the broad classification of Animalia based on common fundamental features as mention in the previous lectures, ठीक है। तो इसमें क्या है, सबसे पहले आप इधर देखो किंगडम आया। किंगडम मतलब एनिमेलिया, पूरा का पूरा जितने एनिमल्स प्रेजेंट हैं ये उनकी बात कर रहे हैं, ठीक। अब हम एक लेवल आगे बढ़े, लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन की, ठीक है। आपको क्या बताया था, या तो सेलुलर लेवल हो सकता है। सेलुलर लेवल का मतलब कि एक सिंगल सेल जो है वो अपना काम कर रही है, ठीक है, वो अपने तरफ पे निपटा रही है उसको जो निपटाना है, ठीक है। या वो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म भी हो सकता है, ठीक। उसमें सेल ए जो है कुछ और काम कर रही है, सेल बी जो है वो कुछ और काम करेगी, वो सेलुलर लेवल था, ठीक है। तो इस टाइप का आपको मिलेगा पॉरीफेरा में, ठीक है ना। अच्छा, अब बात आती है कि टिश्यू की बात करें। एक तो सेलुलर हो गया जो सिर्फ जिसका एक एग्जाम्पल है पॉरीफेरा। अब हम टिश्यू सिस्टम की बात करते हैं, टिश्यू या ऑर्गन सिस्टम की बात करते हैं, यानी कि सेलुलर से वो एक लेवल ऊपर चढ़ गया। तो इसमें भी दो तरीके के डिवीजन हो सकते हैं, या तो रेडियल, रेडियल यानी आप देखेंगे सिमेट्री की बात कर रहा है ये, रेडियल सिमेट्री या बायलैटरल सिमेट्री, ठीक है। तो प्रिमिटिव वाली जो थी वो रेडियल में आती है। देखिए आप ऑर्डर से आप समझ सकते हैं कि सेलुलर लेवल सबसे पीछे किस्म का है, ठीक है। ऑर्गन ग्रेड जो है वो अच्छा माना जाता है। अब रेडियल जो है वो कहा जाएगा प्रिमिटिव टाइप की सिमेट्री है, जिसमें क्या क्या आएंगे आपके, सिलेंट्रेटा आएंगे और टीनोफोरा आएंगे, ठीक है ना, ये ध्यान रखना, इसमें कंफ्यूज नहीं होना। अब बात आती है बायलैटरल सिमेट्री की। रेडियल सिमेट्री क्या थी कि एक से ज्यादा एक्सिस ऑफ सिमेट्री थी कि आप उसको काटेंगे तो आपको दो इक्वल हाफ मिल सकते हैं, ऐसे प्लेन ढेर सारे हैं। और ऐसा एक ही प्लेन अगर होगा, जैसे ए, वर्ड ए लिखा है मैंने, ठीक है, तो ए को आप सिर्फ इसी प्लेन से काटोगे तो आपको दो पार्ट मिलेगा ना, इसी को बोलेंगे बायलैटरल सिमेट्री, ठीक है। अच्छा, अब बात आती है बायलैटरल सिमेट्री में भी कई डिफरेंट टाइप्स के हो सकते हैं। पहला होता है without body cavity. Without body cavity आपको कौन सा बताया था? फ्लैटवर्म्स बताया था। फ्लैटवर्म्स का फाइला का नाम क्या होता है? प्लैटीहेलमिन्थिस। क्यों? क्योंकि ये रिबन लाइक एकदम चपटे से होते हैं, ठीक है, तो इसमें कोई बॉडी की कैविटी, बॉडी सीलोम की तो बात ही नहीं आती है, इसीलिए इसको कहेंगे विदाउट बॉडी कैविटी। अच्छा, अब सीलोम में ही याद करो, मैंने एक और चीज बताई थी जिसमें फॉल्स या स्यूडोसीलोम था। क्या होता है स्यूडोसीलोम? जब <coughs> मीजोडर्म से सीलोम, सीलोम जनरली एक ट्रू सीलोम क्या होता है, जब मीजोडर्म जो कैविटी है वो मीजोडर्म से लाइन हो, लेकिन स्यूडोसीलोमेट के केस में एक कंटिन्यूअस मीजोडर्म नहीं था, पॉकेट्स ऑफ मीजोडर्म मिल रहे थे, इसीलिए उसको बोलते हैं हम स्यूडोसीलोमेट। इसका एग्जाम्पल क्या आया था? एस्केलमिन्थिस, ठीक है। तो आपने देखा अभी तक ऑर्डर में अगर देखा जाए पॉरीफेरा, सीलेंट्रेटा, टीनोफोरा, प्लैटीहेलमिन्थिस, फिर एस्केलमिन्थिस, और किस तरीके से कैसे इवॉल्व करता जा रहा है। सबसे पहले सेलुलर लेवल की बात आई, फिर ये सब रेडियल लेवल में आए, ये सब टिश्यू लेवल पे आए, फिर रेडियल आ रहा है, ठीक है। फिर और आप सब डिवीजन देखोगे तो ये इसमें कोई सीलोम नहीं है, फिर सीलोम आया। और ट्रू सीलोम की अगर बात करेंगे, यानी कि सीलोमेट्स की बात करेंगे, तो इसमें क्या क्या आते हैं आपके? Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata and Chordata, ठीक है ना। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान में रखना। यही पूरा का पूरा क्लासिफिकेशन जो हमने पढ़ा है, आगे के लेक्चर्स में हम इस यही बेस रखने वाले हैं। स्टार्टिंग विद पॉरीफेरा जो अगले लेक्चर में आएगा, वहां से हम फाइनली कॉर्डेटा, कॉर्डेटा के अंदर भी आगे डिटेल्स में पढ़ते जाएंगे। तो जो जो ऑर्गेनिजम्स हैं यही हमको पढ़ना है बेसिक, और यही एनिमल किंगडम में है। तो ये फाइला का नाम याद रखना, एक ऑर्डर याद रखना, एंड आगे का हम नेक्स्ट लेक्चर में शुरू करेंगे। तो I hope कि एक बेसिक आइडिया आपको लग गया हो कि कितने टाइप्स के फाइला हैं एंड किस बेसिस पे उनका डिवीजन हुआ है। एक ब्रॉड क्लासिफिकेशन है ये, ठीक है। तो वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो एंड LUV10 ये जो मेरा रेफरल कोड है इसको यूज़ करके आप Unacademy से जुड़ सकते हो एंड इसके बाद आपको मिलेगा टेन परसेंट का एक्स्ट्रा ऑफ। और पर्सनली मुझसे जुड़ना है तो मैंने अपना टेलीग्राम लिंक नीचे ऐड कर दिया है, L K Unacademy NEET UG, and जिसके बाद आप आ, को मेरे जो भी क्लासेस हैं उनका अपडेट पाना है तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। प्लस इससे एक डिस्कशन ग्रुप भी जुड़ा हुआ है, तो आपकी कोई प्रॉब्लम है, आपके कोई क्वेश्चंस हैं, आपको कुछ और पढ़ना है तो आप वहाँ आके मुझे बता सकते हो। थैंक यू एंड मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।